ग्वालियर में एक प्रेमी जुडे को प्रेमिका के परिवार वालों ने तालिबानी सजा दी है दरसल देवगड़ गाव के रहने वाला प्रेमी पिंकी परिहार रविवार की रात अपनी शादी शुदा प्रेमी का सोना बाथम से मिलने उसके घर मोहनगड़ गाव गया हुआ था इस दोरान प्रेमिका सोना बाथम के परिवार वालों ने दोनों प्रेमी प्रेमिका को एक साथ पकड़ लिया प्रेमिका सोना बाथम शादी शुदा है, वह अपने माई के मोहनगड में रह रही है उसका देवगर गाव के रहने वाले पिंकी परिहार से प्रेम प्रसंग चल रहा है शादी शुदा होने के बावजूद वह अपनी प्रेमी से मुलाकात कर रही थी यह बात प्रेमी का सोना बाथम के घरवालों को नागवार गुजरी उन्होंने दोनों को रसी से बांध दिया उसके बाद दोनों की बेरहमी से पिटाई की प्रेमी प्रेमी का की तालिबानी सजा का विडियो सोशल मीडिया में वाइरल हो रहा है इस मामले में अभी तक प्रेमिका के घरवालों के खिलाफ कोई कानूनी कारवाई नहीं हुई है वाइरल वीडियो पुलीस के पास भी पहुँचा है इस मामले में वरिष्ट अधिकारी ने वीडियो की जांच करकर दोशियों के विरुद कड़ी कारवाई किये जाने की बात कही है दरअसल यह पूरा मामला ग्वालियर देहात के भितरवार थाना के मोहंगर गाव का बताया जा रहा है विडियो में दोनों प्रेमिका रसी से घर में एक पिलर के सहारे बंधे हुए दिखाई दे रहे है प्रेमिका अपने ही घरवालों से रहम की भीक मांग रही है लेकिन फिर भी उसके घरवाले रहम नहीं खा रहे प्रेमी का सोना बाथम के साथ भी उसके घर वाले बेरहमी से मारपीट करते दिखाई दे रहे हैं जबकि प्रेमी युवक पिंकी परिहार जमीन पर ओंधा पड़ा हुआ है उसके हाथ पैर बंधे हुए हैं और उसके साथ भी मारपीट की जा रही है है तो इस संबंद में जो है इस डियोपी वितरवार को नदेशिक किया जाए कि इसकी बस्तुष्प्री क्या है पता करके और जांच करके रिपोर्ट